नमस्कार, बहुत स्वागत। आप देखना शुरू कर चुके हैं मध्य प्रदेश की महाडिबेट। आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। आज बात हो रही है EVM और एसएलयू। ये एक नया शब्द आपने सुना होगा, digvijay singh इसी तरह के नए नए शब्द लेकर आते हैं। सिंबल लोडिंग यूनिट, चिन्ह जो होता है। congress के दुखड़े की भी बात होगी। एक बार फिर से हार से पहले congress ने EVM वाला राग शुरू कर दिया है। congress के वरिष्ठ नेता राजगढ़ लोकसभा से प्रत्याशी digvijay singh ने EVM में गड़बड़ी की आशंका फिर जताई है, यानी एसएलयू वाली एसएलयू यानी सिंबल लोडिंग यूनिट को लेकर है। इसे लेकर digvijay singh ने सर्वोच्च अदालत का, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। कोर्ट में लगाई गई याचिका में सिंबल लोडिंग यूनिट यानी एसएलयू को सुरक्षित रखने के सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन नहीं करने का आरोप लगाया है। EVM पर फिर शक, आखिर कब तक?
हमारी हमेशा चुनाव आयोग से शिकायत रही है, सिंबल लोडिंग यूनिट में ही सॉफ्टवेयर क्या डाला जाता है, इस पर हमें शक है।
चार जून का इंतजार, किसकी जीत किसकी हार?
digvijay singh जी का ये जितना भी बहाने कह लीजिए इसे, ये सिर्फ हार का डर उन्हें सता रहा है।
EVM एसएलयू पर निशाना, तैयार है नया बहाना।
सबसे पहले हिंदुस्तान में EVM मशीन की लड़ाई केवल bjp ने लड़ी।
lok sabha chunav की जंग, फिर मुद्दा बना EVM हैकिंग। चुनाव हो और EVM का मुद्दा ना उठे, ऐसा हो नहीं सकता। एक बार फिर congress और digvijay singh ने EVM में गड़बड़ी की आशंका जताई। इसे लेकर digvijay singh सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं। ये कोई पहली बार नहीं जब EVM पर बवाल मचा हुआ हो। कुल मिलाकर चुनाव में EVM पे जंग जरूर होती है। आज मध्य प्रदेश की महाडिबेट में इसी पर चर्चा करेंगे। खैर, मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। जल्द ही digvijay singh की याचिका पर सुनवाई भी हो सकती है, चर्चा भी हम शुरू करेंगे। लेकिन मध्य प्रदेश की महाडिबेट के कोर सवाल क्या हैं, उन पर जरा एक नजर डाल लेते हैं। किन सवालों के इर्द गिर्द हम ये पूरी डिबेट करने वाले हैं। EVM में गड़बड़ी का राग कब तक, एक सवाल। दूसरी बात कि क्या माना जाए कि हार के डर के चलते ये तमाम बातें निकलकर सामने आ रही हैं। EVM सुरक्षित, ये बार बार कहा गया है, EVM सुरक्षित, फिर भी सवाल क्यों खड़े किए जा रहे हैं?
और बेहद खास मेहमान, बेहद खास पैनल हमारे साथ जुड़ी हुई है, आपसे तारुफ करवा देते हैं और फिर चर्चा की शुरुआत करेंगे। डॉक्टर दुर्गेश केसवानी bjp की तरफ से, अमित शर्मा साहब congress की तरफ से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जयंत वर्मा राजनीतिक विश्लेषक हैं, डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा राजनीति की बारीक से सर्जरी आप करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आ, सवाल सबसे पहले अमित शर्मा साहब आपसे ही बनेगा। EVM एसएलयू, इसे लेकर digvijay singh सवाल खड़े कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की ने जो अभी फैसला दिया था कि 45 दिन एसएलयू को रखना है सुरक्षित तरीके से, इसका वो हवाला भी दे रहे हैं। जी
देखिए ललित जी, अगर बात किसी भी मशीनरी की हो, हर मशीन अपडेट की जाती है, हर मशीनरी सॉफ्टवेयर से चलती है और कोई भी चीज़ें नए नए सॉफ्टवेयर नई नई चीज़ें आती हैं, तो मशीन पे प्रश्न चिन्ह न लगाना निसंदेह मैं समझता हूं कि चाहे आज digvijay singh जी हो या कल विपक्ष में भारतीय जनता पार्टी हो, कोई ना कोई EVM पे प्रश्न मशीन पर लगाएगा। और आज digvijay singh जी ने क्या बात करी कि digvijay singh जी ने कहा कि जो एसएलयू है वो जो समय सीमा सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है, उस सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के अनुसार जो समय सीमा है उससे पहले उस एसएलयू को राजगढ़ कलेक्टर ने राजगढ़ की शहर की एसएलयू को भेजने का काम किया। तो भाई आप रखे रहने देते, किस बात पे प्रश्न चिन्ह, हार जीत का इसमें प्रश्न क्या है? कोई भी मशीन को अगर कहीं कोई ले जाएगा और वो भी सुप्रीम कोर्ट का रूलिंग है, चुनाव आयोग कोई आपत्ति नहीं दर्ज करेगा तो निसंदेह सुप्रीम कोर्ट की शरण में जाना पड़ेगा। और सुप्रीम कोर्ट भारत की लोकतंत्र प्रक्रिया है, न्यायपालिका है, जिस पे हर नागरिक को भरोसा है। तो digvijay singh जी अपने न्याय के लिए गए, जो सुप्रीम कोर्ट निर्देश देगी उसका अक्षरशः digvijay singh जी भी पालन करेंगे और एक न्याय चेतना जागृत होगी।
जी, ठीक, न्याय चेतना जागृत करने के लिए दुर्गेश केसवानी साहब जी।
देखिए, मुझे लगता है कि ललित जी, शक का इलाज तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं, और digvijay singh जी तो EVM पे बड़े लंबे समय से शक करते हुए आ रहे हैं। बहरहाल मुझे लगता है कि अगर आप वो विद्यार्थी हैं जो 12 महीने पढ़ाई करते हैं, एग्जाम देते हैं, तो निश्चित रूप से आप उम्मीद रखते हैं कि आप पास हो। पर congress और digvijay singh जो नेता हैं वो 24/7 जनता के बीच रहते नहीं हैं। जब आप जनता के बीच रहोगे नहीं तो परिणाम कैसे आएंगे? और digvijay singh जी, आप तो वैसे ही विपरीत प्रवाह के आदमी हो, आप तो हमेशा से ही भगवे में आतंकवाद दिखता है आपको और जाकिर नाइक में शांति का दूत। तो आपकी जो आइडियोलॉजी है, आपकी जो सोच है, उससे देश भली भांति परिचित है। आप बिल्कुल भरोसा रखिएगा अपने मतदाताओं की, राजगढ़ के मतदाताओं की, वो कम से कम पांच लाख वोटों से ज्यादा आपको घर बिठाने का काम करेंगे।
जी।
भाजपा प्रत्याशी पांच लाख वोटों से उनसे जीतने वाला है, क्योंकि आप देखिए ना, जब आप धारा प्रवाह के धारा प्रवाह में न चलते हुए विपरीत प्रवाह में जब बहते हैं तो आपकी भावनाएं, जो आप लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने का काम करते हैं digvijay singh जी, उसको अमली जामा पहनाने का काम राजगढ़ की जनता करने वाली है।
ठीक। जी।
देश की भावनाओं, प्रदेश की भावना और Madhya Pradesh को आपने बंटाधार जिस तरह से किया ना, उसकी भावनाओं को अमली जामा राजगढ़ की जनता पहनाने वाली है।
ठीक। ठीक।
आप अभी से ही बहाने खोजने लग गए, आप अभी से ही EVM EVM का राग अलापने लग गए।
ठीक है।
आप Madhya Pradesh में उनतीस की उनतीस सीटें Congress हारने वाली है और देश में हमने जो कहा है अब की बार चार सौ पार, हम निश्चित रूप से चार सौ पार जाने वाले हैं।
ठीक ठीक ठीक। केसवानी साहब रुक जाते हैं चार तारीख तक। जयंत वर्मा राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जयंत सर, एक तो ये जो आरोप लगाया गया है एसएलयू को लेकर, ये बात सही है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 45 दिन आप उसे रखें ताकि कोई निराकरण, कोई अगर सवाल उठता है तो उसका जवाब मिलना चाहिए, एक बात। दूसरी बात, जवाब ये आया है कि कमीशनिंग एक मई के बाद जिसकी कमीशनिंग की गई है वहां पर तो ये रूल हमने लागू लागू कर दिया है, पर राजगढ़ की कमीशनिंग पहले कर ली गई थी। इसे थोड़ा समझाएं भी, और क्या जो दिग्विजय आरोप लगा रहे हैं या फिर से आरोप लगा रहे हैं, इसे आप कैसे देख रहे हैं जयंत सर?
देखिए ललित जी, ये जो पूरा मामला है इसमें एक तो निर्वाचन जो होता है इसमें जो इलेक्शन मैनुअल है वो कहा गया है कि मतों की गिनती की, की जाएगी, मतों की गिनती।
हम्म।
और इसमें ये भी है इलेक्शन मैनुअल में कि एक विधानसभा क्षेत्र में या लोकसभा क्षेत्र में कुछ बूथ हैं वहाँ पे टेबुलेशन होगा, वहाँ जो पर्ची है वो वो वीवीपैट की पर्ची और जो कंप्यूटर का वो, वो है अंक, वो दोनों की गणना होगी।
ठीक। हाँ।
पर उसमें यदि कोई वेरिएशन आता है तो जो पर्ची है वो फाइनल मानी जाएगी। मतलब उनका मैनुअल ही कहता है कि पर्ची ही वोट है, तो वोटों की गिनती यदि होनी है तो पर्ची की गिनती होनी चाहिए, पहला तो ये है। तो ये एक दूस, दूसरी बात जो वो है सिंबल लोडिंग यूनिट है <clears throat> उसके बारे में एक जो रिटर्निंग ऑफिसर थे, आईएएस ऑफिसर जो केरल के थे, केरल या साउथ के, उन्होंने खुद कहा था कि ये जो सिंबल लोड करते हैं उसके साथ प्रोग्रामिंग भी आती है और वो जो प्रोग्रामिंग आती है उसके अनुसार इलेक्शन रिजल्ट बन जाता है।
ठीक।
तो ये बात उनने कहा था और उनने कहा था कि ये पूरा फार्स है, मतलब ये जो चुनाव है ये मैनिपुलेट किया जा सकता है, ये पूरा का पूरा उन्होंने उनका अपने YouTube में पचासों आ रहा है।
हाँ।
और तीसरा यह है कि जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर का अपॉइंटमेंट के मामले में चीफ जस्टिस थे और उसको सरकार ने अलग कर दिया, तो लोगों के मन में एक शंका आ गई कि भाई आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऐसा आदमी रखना चाह रहे हैं जो कि आपके मन मर्जी से चलेगा, और इस इसलिए ये सारी शंकाएं पैदा होती हैं।
जी।
तो मुझे लगता है सरकार ने जिस प्रकार का ये सब किया है तो उससे लोगों के मन में शंका पैदा हो रही है और digvijay singh जो कह रहे हैं उसको सीरियसली लिया जाना चाहिए और मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट को इसका कॉग्निजेंस लेना चाहिए।
जी। जी। और जी जी जी। और पूरा सिलसिला ही खैर जैन सर ने बता दिया कि कैसे ये दरअसल शुरुआत वहीं से हो जाती है, दो इस्तीफों के साथ ये शुरुआत होती है और उसके बाद लंबी चौड़ी एक फहरिस्त है जो इस बार आयोग पर सवाल उठा रहे, उठाए जा रहे हैं। डॉक्टर शर्मा, बहुत सारे चुनाव आपने देखे होंगे और जाहिर तौर पर एक रस्मन, एक रस्म है आरोप लगा देने की। हमारे जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो तो इतना आहत हैं कि उन्होंने एक शेर भी पढ़ा था उससे लेकर। खैर, तो ये रस्म है कि भाई हर बात को लेकर आयोग पर सवाल उठा देना, पर इतने चुनाव आपने देखे हैं, आरोपों की संख्या श्रृंखला इस बार ज्यादा है। डॉक्टर शर्मा।
देखिए ललित जी, पहले तो जिस चीज पर आपने डिबेट रखा है थोड़ा इसको क्लैरिफाई होना चाहिए, मैं कुछ इसमें जोड़ना चाहता हूं।
ठीक ठीक।
देखिए, तीन यूनिट अभी तक चलती थी, ballot unit, control unit, VVPAT.
हम्म। हम्म।
Voter verifiable paper audit trail, ये वीवीपैट का फुल फॉर्म है। अब जो तीसरी यूनिट है जिसका आज हम जिक्र कर रहे हैं वो है सिंबल लोडिंग यूनिट।
हम्म।
ये सिंबल लोडिंग यूनिट क्या होती है? जस्ट लाइक जैसे आप अपने कंप्यूटर पर बैठे हैं, इस कंप्यूटर में हम पेन ड्राइव से कुछ भी चीज उसमें कंप्यूटर में डाउनलोड कर देते हैं।
ठीक।
EVM में भी वो तीनों चीज में, बैलेट यूनिट में, EVM में और कंट्रोल यूनिट में, तीनों में ये चीज फीड हो जाती है।
ठीक।
यानी कि जब नॉमिनेशन वापस होने के बाद जो फाइनल नाम बचते हैं वो नाम प्लस उनके सिंबल्स उसमें फीड कर दिए जाते हैं।
हाँ। ठीक।
लेकिन 26 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट का किस मामले में एक वो आता है, सुने, जिसमें 100% वीवीपैट्स को ट्रेल करने का, यानी उसको टैली करने का, किससे, EVM के साथ एक पीआईएल थी।
हाँ।
उस पीआईएल के डिसीजन में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कुछ बेकार की चीजें, हर चीज पर शक करना, उसने उसको रिजेक्ट किया।
ठीक है,
लेकिन उसने एक चीज इंट्रोड्यूस की, उसमें जोड़ी। वो क्या जोड़ी, उसने कहा कि जो एसएलयू है उसको क्या है, ये देखो एसएलयू कौन लाते हैं, एसएलयू आउटसोर्सेस कंपनियां होती हैं, वो ये प्रोग्रामिंग को कमीशनड करती हैं, ठीक है।
हाँ।
तो वो उनको तब तक नहीं रिजल्ट डिक्लेयर होने, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर कह रहा है कि रिजल्ट डिक्लेयर होने के 45 डेज तक उसको जहां EVM यानी कि जो स्ट्रांग रूम होता है उसमें उसको रखा जाए।
हाँ। हाँ।
ईसीआई में क्या किया, इसको इंप्लीमेंट करते हुए 1 मई को आदेश जारी कर दिया।
एक मई को जब आदेश जारी हुआ तो जो स्टेट के इलेक्शन इलेक्टोरल ऑफिसर्स हैं उनको वो एक मई को मिला। तो जिस दिन उसमें आदेश में एक मई ही लिखा है कि एक मई से नया ये चीज लागू होगी, लेकिन इसके पहले अगर वो वापस कर दिए गए तो मेरा ये मानना है कि वहां गलती तो नहीं है, लेकिन सावधानी पूर्वक उनको रखा भी जा सकता था।
हाँ। ठीक, ठीक,
आप पॉलिटिकल मीनिंग समझिए। देखिए, digvijay singh ना केवल आज बल्कि लगातार कई वर्षों से EVM, जब से नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट देश के अंदर आई है, EVM पर सवाल उठा रहे हैं।
ठीक, ठीक
ये भी उनका उसी सवाल का एक हिस्सा हो सकता है, लेकिन ये खुद वो स्वयं चुनाव लड़ रहे हैं।
जी, हाँ।
उन्होंने और भी इसमें कहा था, आपको ध्यान हो कि राघोगढ़ क्षेत्र, चाचौड़ा क्षेत्र के किसी एक नंबर को मतदान नंबर का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा था उसी दिन कि वहां पर,
हाँ, और वो बार बार जा भी रहे हैं स्ट्रांग रूम, वो चेक करने भी जा रहे हैं खुद से।
हाँ, तो मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि हालांकि इसमें कलेक्टर की इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो बायस हो जाए या किसी को फेवर कर पाए।
हाँ। ठीक,
रूलिंग पार्टी bjp है, नो डाउट, bjp Congress के बीच में बड़ी भिड़ंत है राजगढ़ में, लेकिन इतनी जब digvijay singh जैसा लीडर चुनाव मैदान में हो तो कलेक्टर की इतनी हिम्मत नहीं होती है, और कलेक्टर बेसिकली बायस्ड कम होते हैं, इस मामलों में वो खूब कदम रखते हैं, लेकिन उन यूनिट्स को रखा जा सकता था, ये जरूर बात है।
जी, हाँ ठीक जी जी, ठीक, हाँ।
लेकिन digvijay singh इस मुद्दे पर उठा सवाल उठाते हैं, इसलिए कहीं ना कहीं वो घिरते हैं और हम डिबेट करते हैं और bjp को एक बड़ा मौका उनको घिरने का मिल जाता
<laughs> नहीं, हालांकि हालांकि उनका ट्रैक रिकॉर्ड जो रहा है, गंभीरतम आरोप लगाएंगे, बाद में वो सबूत लेकर चले आते हैं। खैर, मैं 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 रोक रहा हूं सर आपको। अमित शर्मा साहब, मैं फिर आपसे सवाल की शुरुआत कर रहा हूं। जिस तरह का वोटिंग परसेंटेज निकल कर आया राजगढ़ से, एक कैंपेनिंग भी हुई थी, एक शायरी भी हुई थी, आशिक का जनाजा, और जिस तरह की बातें चूंकि हमेशा की जाती हैं, जब जब वोटिंग परसेंटेज बढ़ रहा है आपकी पार्टी को नुकसान हो रहा है, क्या ये भी कोई वजह हो सकती है काइंड ऑफ डैमेज कंट्रोल आप अभी से शुरू कर दें? इस तरह की बातें कही जा रही हैं। शर्मा साहब, अमित शर्मा साहब।
देखिए ललित जी, आपको याद होगा कि जब चुनाव के पहले Congress की लिस्ट जारी हो रही थी तो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता बोल रहे थे कि digvijay singh जी में दम हो तो वो चुनाव लड़ ले, क्यों भाग रहे हैं?
हाँ,
तो digvijay singh, जब Congress की सूची जारी हुई Madhya Pradesh में, तो जब राजगढ़ से नाम डिक्लेयर हुआ तो digvijay singh जी चुनाव जन लोकतंत्र के जनमानस के लिए तैयार थे। तो दिग्विजय, जब digvijay singh जी ने प्रश्न पूछा तो भारतीय जनता पार्टी का सारे प्रवक्ता जो हैं वो अगले बगले झांकने लगे। अब रही रोड मैप की बात, तो digvijay singh जी ने वहां जनमानस के जनसंवाद से, पदयात्रा से अपने जनसंकल्प को शुरुआत की। उसमें भारतीय जनता पार्टी के जो रोडमल नागर जी हैं उनका रोड मैप गड़बड़ा गया और जो राजनीतिक विश्लेषज्ञ थे भारतीय जनता पार्टी के वो आए बाएं होने लगे। तो मेरा ये कहना है कि स्वयं digvijay singh जी Congress पार्टी के राजगढ़ से प्रत्याशी हैं, ना कि वो बाहर सीन में है, वो स्वयं प्रत्याशी हैं और निसंदेह जो चुनाव लड़ रहा है। और EVM पहले भी congress ने कहा कि एक मशीन है, मशीन पे हमेशा प्रश्न उठेंगे और ये बात बार-बार सामने आती है। जो टेक्नोलॉजी से भरी हुई आ, सारे देश हैं वो EVM को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, हम एक्सेप्ट कर रहे हैं। बहरहाल ये प्रश्न नहीं है, प्रश्न इस बात का है कि जैसा अभी वरिष्ठ पत्रकार शर्मा जी ने कहा, जैन जी ने कहा,
नहीं, एक बात है ना अमित शर्मा साहब, आप लगातार आरोप लगा रहे हैं, आपने तेरह में इंट्रोड्यूस किया EVM को, तेरह मेरा ख्याल है, गलत नहीं हूं तो मैं, आप ही ने इंट्रोड्यूस किया, आप EVM को लेकर आए, उसके बाद से लगातार चुनाव होते होते आए हैं, कई बार EVM को अपना एग्जाम देना पड़ा, हर इम्तिहान में उसने अपना डिस्टिंक्शन साबित किया है। अमित शर्मा साहब।
देखिए ललित जी, मैंने आपको पूर्व में भी कहा कि मशीन आज जो चाहे congress ने लगा दी हो या भारतीय जनता पार्टी ने, वो हमेशा एक जैसी बनेगी ये तो संभव नहीं है। मैं समझता हूं कि मशीन में छेड़छाड़ हो सकती है। और अभी सबसे पहला प्रश्न इस बात digvijay singh जी ने इस बात का उठाया है कि जो एसएलयू है और सुप्रीम कोर्ट की जो टाइमलाइन है, जो रूलिंग है, उसका कलेक्टर ने क्यों उल्लंघन करा, क्यों भेज दी?
हाँ,
भाई आप 45 दिन तक रखे रहने देते, 4 जून का इंतजार करते। तो ये प्रश्न कलेक्टर पे, और ललित जी आप देखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट इस एक्शन लेगी और ये एक्सेप्ट होगी और डायरेक्शन होगा और डायरेक्शन में कलेक्टर पे कार्रवाई होगी।
ठीक ठीक,
आप भी देखेंगे और मैं भी देखूंगा।
चलिए चलिए डॉक्टर केसवानी प्लीज।
ललित जी, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। अगर EVM पे डाउट है तो चुनाव आयोग, वैसे मैं चुनाव आयोग का प्रवक्ता नहीं हूँ, पर चुनाव आयोग हमेशा ही सबको बुलाता है, सभी दल को बुलाता है और सभी आई I T को, बड़े बड़े लोगों को भी, वो जो एक्सपर्ट्स हैं, जो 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 इन चीजों को काम करते हैं, उन सबको बुलाता है।
हम्म,
तब आप लोग और digvijay singh जी भी जाए ना उस समय पे, उस समय तो आप नजारत हो जाते हैं। आप जाके वहां पे अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, क्योंकि चुनाव आयोग निष्पक्षता से चुनाव कराता है ललित जी, और जब निष्पक्षता होती है तो वो सबके साथ बैठता है, सबको बोलता है कि आप इसको हैक करके दिखाओ, आप इसको ट्रैक करके दिखाओ, आप इसको मैनिपुलेट करके दिखाओ। पर उस समय तो सब लोग सबके सामने रख के वो बात करते हैं। फिर बाद में जब आप हारने की कगार पे खड़े होते हो तो आप इस तरह के बहाने ढूंढते हो। congress तो वैसे ही आरोप और आलोचनाओं के रथ पे सवार रहती है, और ये EVM उनके लिए एक
लेकिन एक बात है आ, केसवानी साहब, ये रफ्तार आपको थोड़ा सा डाउट में नहीं डालती कि जब सत्ताधारी पार्टी के खिलाफ कोई शिकायत आती है तो रफ्तार बहुत सुस्त होती है?
जी
और थीम सॉन्ग में, जी जी मैं मैं सवाल कंप्लीट कर रहा हूं, शिवसेना ने अपने थीम सॉन्ग में भवानी शब्द का इस्तेमाल किया था, तत्काल नोटिस जारी हो गया।
देखिए, नहीं, देखिए देखिए चुनाव आयोग अपने हिसाब से काम करता है, एक निष्पक्ष संस्थान है।
केसवानी साहब।
अगर इनको कोई आपत्ति है वहां पे आपत्ति ये दर्ज कराते हैं। पर मेरा मेरा सिर्फ इतना मानना है ललित जी, जब आयोग बुलाता है, जब आयोग आपको कॉल करता है, तब आप क्यों नहीं पहुंचते हैं वहां पे?
हाँ,
तब आप अपने जो भी इफ एंड बट्स हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी आपके मन में प्रश्न उठते हैं, वो उसके सामने रखना चाहिए। वो तो सभी सभी मतलब जो वो उन, उन लोगों को भी बुलाता है जो हैकर्स होते हैं, जो उसको ट्रैकर्स जो ट्रैक कर लेते हैं।
ठीक,
अगर किसी चीज पे हो जाता तो निश्चित रूप से हम हम तो हम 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 इसके विपरीत ये EVM के उस पे भरोसे चुनाव जाते हैं, हम हम अपनी मेहनत के भरोसे चुनाव पर जाते हैं। हम ट्वेंटी फोर इंटू सेवन तीन सौ पैंसठ दिन पांचों साल जनता के बीच में रहने वाले लोग, हम जन कल्याण के काम करते हैं, सोशल जस्टिस के काम करते हैं, तो जनता हमें आशीर्वाद देती है।
ठीक, ठीक,
अब जब आप काम करोगे नहीं, आप सिर्फ बहाने बनाओगे, आप आप धारा
हाँ, इस पर इस पर अमित शर्मा साहब से जवाब लेना चाहिए। अमित शर्मा साहब, आ, काम के भरोसे bjp जाती है, EVM के भरोसे नहीं जाती है। आप लोग भी काम करिए।
देखिए ललित जी, जिसने राजगढ़ का चुनाव देखा है, मैं तो खैर छोटा हूं, सत्यनारायण सत्यप्रकाश शर्मा जी बैठे हैं, राजगढ़ का चुनाव तेरह और उन्नीस के भी देखे और इस बार लोगों ने चौबीस का भी चुनाव देखा। हालांकि मैं भविष्य करता नहीं हूं कि मैं भविष्यवाणी कर सकूं क्या है भारतीय जनता पार्टी के मोदी और प्रवक्ताओं की तरह के इस बार चार सौ पार हो जाएंगे।
अमित भाई पांच लाख वोटों से digvijay singh हारने वाले हैं वहां से, पांच लाख वोटों से।
सुन लीजिए, अरे मैं भी यही हूं, आप भी यही हैं।
आप आप मेरे मेरे भाई हो, मैं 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 आपको चार तारीख को राजगढ़ की भी मिठाई मैं खिलाऊंगा आपको, आपको मैं खुद आके वहां पे मिठाई खिलाने का काम करूंगा।
आप पूछिए रोडमल नागर को टेलीफोन लगा के, आप रोडमल नागर जी को टेलीफोन लगा के देखिए, जो खटखट खटखट हो रहा है ना, वो भारतीय जनता पार्टी के रोडमल नागर जी का धक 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 हो रहा है।
मैं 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 आपको मिठाई खिलाने का काम करूंगा। और ललित जी, हम आपके साथ बैठेंगे उस दिन, और उस दिन आपको मिठाई खिलाने का काम करो।
तो मेरा आपसे कहना है कि आप जो व्यवस्था है सुप्रीम कोर्ट की, जो आयोग की व्यवस्था है, उसका पालन करना चाहिए।
अरे आप जनता की भावनाओं के खिलाफ बोलते रहो, आप हिंदुओं को आतंकवादी से जोड़ते रहो, भगवे को
इस पर अगर पर्दा
ठीक ठीक,
आतंकवाद से जोड़ते रहो, जनता आपको जिताएगी क्या?
डालने का काम भारतीय जनता पार्टी के लोग कहेंगे
अरे आज
जनता आपको घर
तो आपको क्यों नहीं
आज
बिठाने का काम।
सुप्रीम कोर्ट पर भरोसा?
ताप आने में थोड़ा वक्त लग गया। ठीक ठीक, केसवानी साहब, अमित अमित शर्मा साहब, मैं आपको रोक रहा हूं, बहुत जरूरी सवाल मेरा जयंत वर्मा और डॉक्टर शर्मा से रहेगा। सर वक्त कम है, आप दोनों से सेम सवाल। जयंत सर पहले आपसे, जब ये वर्डिक्ट दिया जा रहा था, जो याचिकाएं खारिज की गई हैं EVM के खिलाफ, और ये कहा गया कि एसएलयू आपको रखनी है, तब एक और बड़ी इंपॉर्टेंट टिप्पणी की है न्यायाधीश दत्ता है मेरे ख्याल से, उन्होंने कहा कि हम किसी भी सिस्टम पर आंख मूंद कर भरोसा नहीं कर सकते। जयंत सर प्लीज।
जी जी, ये ये बात बिल्कुल ठीक है। वो जस्टिस खन्ना उसमें एक साथ में जज थे जिनके बारे में कई सवाल भी लोगों ने बहुत से उठाए हैं। तो मुझे लगता है कि ये जो प्रोग्रामिंग है, ये प्रोग्रामिंग या तो कोई भी एक मशीन को आप अलग से अभी से एक निकाल लो और उसका किसी भी जो वो है अपना सॉफ्टवेयर इंजीनियर है उससे डेसिफर कर लो कि इसमें प्रोग्रामिंग कौन सी है, तो साफ हो जाएगा कि इसमें प्रोग्रामिंग ये वाली आई है जो कि दिखाती है कि ये पंजे को वोट गया है पर वहाँ पर्ची में जाएगा वो उसको चला जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये इस प्रकार का तो पचासों लोगों ने डिमॉन्स्ट्रेट किया हुआ है।
ठीक।
और election commission तो कहता है दूर से देख के आप जादू, जैसे वो जा, वो पीसी सरकार कोई जादूगर है, वो जादू से आप बता दो, ऐसा नहीं है।
हाँ।
वो कहते हैं हम अभी प्रोग्राम डाउनलोड करते हैं और आपको दिखा देते हैं। ये तो प्रोग्राम जो डाउनलोड होता है ये पूरा का पूरा इसमें ही सारा खेल होता है असल में, ये असल में।
ठीक। जी जी। डॉक्टर शर्मा, आपका भी कमेंट, लेकिन बहुत कम वक्त बचा है, प्लीज 30 सेकंड।
Sir please please repeat your question.
जी, आ, जो मैंने टिप्पणी का जिक्र किया, जज थे, उन्होंने कहा कि किसी भी सिस्टम पर आंख मूंद कर पूरा भरोसा नहीं कर सकते, ये टिप्पणियां भी हुई हैं। बहुत शॉर्ट में सर।
देखिए देखिए ललित जी, सबसे बड़ी चीज है election commission of India की ये ड्यूटी है कि वो देश के लोगों के लिए चुनाव कराते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज के लिए चुनाव कराते हैं, तो उनकी शंकाओं का समाधान होना चाहिए हर हाल में।
हाँ।
हालांकि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पर मैं कोई टिप्पणी नहीं कर सकता, उसने कहा है ईवीएम्स के बारे में हर कुछ सवाल के घेरे में नहीं आ सकता, मैं भी उस पर मेरा कोई सवाल नहीं है, लेकिन शंकाओं, आशंकाओं, उनकी चिंताओं का समाधान ईसीआई की ड्यूटी है।
जी। जी। ठीक। जी, चलिए चलिए, मैं बहुत सारे सवाल हैं पर वक्त की इतनी कमी, इतना ही वक्त हमारे पास था। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। एक बेहतरीन, इसे डिबेट भी नहीं, ये डिस्कशन थी, इसमें हमने आपको जानकारियां भी दी, इसमें हमने आपको ये भी बताया कि किस तरीके से आरोप प्रत्यारोप के दौर चल रहे हैं। तुझे बेरहम बेमुरव्वत कहूं तो मेरी मोहब्बत की तौहीन होगी। सवाल वही है कि अगर सवाल उठ रहे हैं तो शंकाएं उठ रही हैं तो समाधान तो होना चाहिए, आयोग की तरफ से ही होना चाहिए। तब टीएन शेषन साहब की बहुत याद आती है। दर्शकों का भी बहुत धन्यवाद।